Hello friends, welcome to Student Pedia. आपका स्वागत है दोस्तों मेरे चैनल में। आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं ALIGARH MUSLIM UNIVERSITY CLASS 11 CUT-OFFS के बारे में, क्योंकि काफ़ी सारे मेरे पास कमेंट आ रहे थे इसके रिगार्डिंग। मुझसे पूछा जा रहा था हमारी स्कोर्स इतनी है, क्या एडमिशन मिलेगा। नॉर्मली जो है मैं यहाँ पर वीडियोस अपलोड नहीं करता इंटरमीडिएट में, पर जो है आज काफ़ी कुछ जानेंगे। इसमें जो है आपको बताऊँगा मार्क्स कम है तो आपका यहाँ पर कैसे एडमिशन होता है, कितने आपके मार्क्स है तो आप सेफ जोन में यहाँ पर आपके सिलेक्शन लिस्ट में होगा, और काफ़ी कुछ आपको बताने वाला हूँ। इस वीडियो को पूरा देखिए। और बतला दूँ, पीडीएफ नहीं बना पाया था, इसमें जो है आपको ध्यान से सुनना होगा। मैं नॉर्मली पीडीएफ बनाकर जो है यहाँ पर एक्सप्लेन करता हूँ, अगर आपने देखा होगा मेरी वीडियोस तो। बात करते हैं यहाँ पर सबसे पहले कुछ बेसिक्स बातें। क्या यहाँ पर एक ही स्कूल है तो बतला दूँ, जी नहीं, यहाँ पर मल्टीपल स्कूल्स है। यहाँ पर सीट भी आपको स्कूल्स में अलग अलग देखने को मिलती है, बॉयज़ और गर्ल्स के लिए भी यहाँ पर जो है स्कूल आप देखेंगे बहुत सारी हैं। तो उसमें जब मैं बतलाऊंगा आपको यहाँ पर जो है सीट्स कितनी है, तो उसमें आपको स्कूल्स बता दूंगा कौन कौन से स्कूल्स है जहाँ पर नॉर्मली प्रेफरेंस ज़्यादा होता है, ठीक है। यानी जो आप देखेंगे यहाँ पर टॉप रैंकर्स होते हैं उनका एक ही स्कूल में प्रेफरेंस ज़्यादा होता है, यानी वो स्कूल में जाना चाहते हैं। तो यहाँ पर जो है एडमिशन आप देखेंगे तो कुछ स्कूल्स में जो है ज़्यादा डिमांड है, कुछ स्कूल्स में कम है, और जो है यहाँ पर बहुत सारे आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। ऐसा ही कि कितने में ज़्यादा जाता है कट ऑफ, कितने में कम, तो ये भी अलग बात हो गई। पर यहाँ पर नॉर्मली कट ऑफ कितना जाता है वो जान लीजिए पहले। तो आपको पता होगा यहाँ पर दो स्टेटस है, इंटरनल और एक्सटर्नल का। काफ़ी लोग जानते होंगे, काफ़ी लोग नहीं जानते होंगे। इंटरनल स्टूडेंट्स वो है जो बोनाफाइड स्टूडेंट है ALIGARH MUSLIM UNIVERSITY के, जिन्होंने अपने जो है पहले की पढ़ाई करी ALIGARH MUSLIM UNIVERSITY से, वो जो है यहाँ पर इंटरनल स्टूडेंट हो जाएंगे। और यहाँ पर एक्सटर्नल स्टूडेंट वो है जिन्होंने जो है यहाँ पर पढ़ाई अपनी कहीं और से करी, यहाँ पर जो है ALIGARH MUSLIM UNIVERSITY के स्टूडेंट नहीं थे, इस साल एंट्रेंस एग्जामिनेशन दिया। तो इनमें जो है कट ऑफ आपको पता होगा थोड़ी अलग अलग जाती है, यानी इंटरनल स्टूडेंट की यहाँ पर प्रेफरेंस रहती है। तो कट ऑफ की बात करते हैं, यहाँ पर कितने कट ऑफ में आपको एडमिशन मिल जाएगा। तो सबसे पहले हम जानते हैं इंटरनल्स की। अगर आपकी 45 स्कोर आपने करा है तो यहाँ पर जो है आपकी सिलेक्शन हो जाएगी। इंटरनल्स की बात कर रहा हूँ मैं, 45 जो है अगर प्लस होते हैं तो आपको जो है कोई स्कूल ज़रूर मिल जाएगा। यहाँ पर जो है नॉर्मली अगर अच्छे स्कोर्स करेंगे तभी अच्छी स्कोर्स मिल पाएगी आपको, पर आपका एडमिशन यहाँ पर श्योर रही है, मिल जाएगी। यहाँ बॉयज़ की बता दी, गर्ल्स की कितनी रहती है तो बता दूँ गर्ल्स का भी लगभग सेम रहता है। काफ़ी ज़्यादा आप देखेंगे अलग अलग बताते हैं लोग कि 45 प्लस रहती है, 45 से कम रहती है, बॉयज़ से कम रहती है। तो बता दूँ बॉयज़ से इतना भी ज़्यादा आपका कम नहीं होता, 43, 44 उनमें जो आपके मार्क्स अगर होंगे तो आपका भी सिलेक्शन हो जाएगा। ये जो रही बात आपकी बतला दूँ इंटरमीडिएट की। फिर नॉर्मल ये कट ऑफ है, इसके बाद भी चांसेस ऑफ एडमिशन बिल्कुल रहते हैं, क्योंकि आपको पता होगा अगर आपकी सिलेक्शन लिस्ट आएगी तो एक सिलेक्शन लिस्ट होगी, यहाँ पर एक वेटिंग लिस्ट होगी, एक स्पेशल कैटेगरी लिस्ट होगी। तो तीनों में जो है तीनों लिस्ट से एडमिशन होते हैं। वो सब जो है बातें मैं आपको बाद में बताऊँगा, पहले आप कट ऑफ जान लीजिए। इंटरनल की जान लिया आपने, 45 में जो है आपका एडमिशन हो जाएगा। एक्सटर्नल की कितनी जाती है, एक्सटर्नल की बात करें तो बता दूं काफ़ी ज़्यादा रहती है, 55 प्लस अगर आपका कम होता है या 50 नॉर्मली मान लेते हैं 50 वालों का फिर एडमिशन वेटिंग में क्लियर हो जाती है, ठीक है। 50 अगर रहती है तब तक जो है आपका एडमिशन यहाँ पर मिल जाएगा। 55 प्लस है तो सिलेक्शन लिस्ट में रहेगा, आपका एडमिशन मिल जाएगा। और गर्ल्स बॉयज़ दोनों की लगभग सेम रहती हैं, ठीक है। इसमें भी जो है गर्ल्स का एक दो मार्क्स आपका कम रहेगा, पर इतना आपको देखने को मिलता है नॉर्मली। ये जो रही आपकी बता दूँ ये नॉर्मल कट ऑफ्स है। अब वेटिंग वाली की बात करें, क्योंकि काफ़ी लोग जो है इससे कम भी स्कोर करते होंगे, काफ़ी लोगों का स्कोर कम होता होगा, तो क्या उनका एडमिशन नहीं होता? तो बतला दूँ ऐसा नहीं है, उनका भी एडमिशन यहाँ पर हो जाता है। आपको बतला दूँ यहाँ पर जो है अगर आपकी कट ऑफ मार्क्स यहाँ जो मैंने बताई उससे दो मार्क्स तीन मार्क्स कम है तो बिल्कुल आपकी वेटिंग में क्लियर हो जाएगी। उसके बाद बतला दूं यहाँ पर वेटिंग तो क्लियर हो गई, फिर भी काफ़ी स्टूडेंट बच जाएंगे, अब उनका एडमिशन होगा या नहीं, तो बतला दूं यहाँ पर एक और आती है सेल्फ फिनांस, बाद में फॉर्म आपको फिलअप करना होगा। तो सेल्फ फिनांस अगर फॉर्म आप फिलअप करते हैं तो यहाँ पर जो है सिलेक्शन के चांसेस बिल्कुल रहते हैं। बात करें यहाँ अगर आपके स्कोर एक्सटर्नल की बात कर रहा हूँ, अगर 43, 44 भी रहा, 45 भी रहता है तो आपको जो है सेल्फ फिनांस में यहाँ पर मिल जाता है। अब सेल्फ फिनांस क्या है तो देखिए बहुत सारी आपको फैसिलिटीज़ नहीं मिलती, जैसे हॉस्टल फैसिलिटी वाला ये सब जो है, और फी आपकी थोड़ी यहाँ पर जो है ज़्यादा रहेंगी, तो सेल्फ फिनांस की अलग से फॉर्म फिलअप करने पड़ती है, ये जो है बात अलग है। पर बतला दूँ एक और चांसेस होता है, यहाँ पर जो है मैंने बतला दिया आपको स्कूल्स मिल जाएंगे इतने स्कोर आपने करा तो, पर यहाँ पर जो है मैंने बतला बतलाया नहीं डिप्लोमा के बारे में, क्योंकि क्लास इलेवन की आपको पता होगी डिप्लोमा के एंट्रेंस एग्जामिनेशन साथ में होती है। तो अगर आप यहाँ पर जो है फोर्टी प्लस स्कोर करते हैं तो डिप्लोमा में बिल्कुल आपके चांसेस है, पर डिप्लोमा में भी काफ़ी लोग नहीं लेते क्योंकि यहाँ पर जो है आपके ब्रांचेस अलग अलग होते हैं, ठीक है। ब्रांचेस यहाँ पर जो है आपको अच्छे चाहिए तो यहाँ पर जो है मार्क्स ज़्यादा लाना होगा, पर जहाँ तक मुझे पता है फोर्टीज़ में भी जो है यहाँ पर इंटरनल एक्सटर्नल उनको यहाँ पर जो है ब्रांच मिल जाता है कोई भी, और डिप्लोमा इसलिए आप कर सकते हैं फोर्टी तक में। तो यहाँ पर स्कूल्स में इंटरमीडिएट करना चाहते हैं यहाँ पर कट ऑफ काफ़ी हाई रहेगी, डिप्लोमा करना चाहते हैं यहाँ कट ऑफ कम रहती है, और जो है इंटरनल एक्सटर्नल दोनों की बात करें फोर्टी तक में आपका यहाँ पर डिप्लोमा में एडमिशन हो जाता है। तो यहाँ आपको एक आइडिया हो गया होगा। बात करेंगे सीट की भी नेक्स्ट वीडियो में, यहाँ बस जान लीजिए एक जो है कंक्लूजन आपको प्रोवाइड कर देता हूँ। तीन लिस्ट आती है आपका, एक सिलेक्शन लिस्ट, एक वेटिंग लिस्ट और यहाँ पर एक होगी आपकी special category category list. Waiting list को चांसेस मेमो लिस्ट भी बोलते हैं, वहाँ पर चांस रहता है क्योंकि सब लोग तो एडमिशन नहीं लेंगे जो सेलेक्ट हुए हैं, काफ़ी लोग दूसरी जगह एडमिशन ले लेते हैं, तो वहाँ पर जो है जो नहीं लेते सीट बचती है तो उसमें आपको एडमिशन मिलता है। ये जो है कुछ बेसिक्स आपको पता होंगी, सीट्स तो हो गए यहाँ पर लिस्ट के बारे में। अब बात करें कट ऑफ के बारे में, मैंने बताया इंटरनल का यहाँ पर 45 स्कोर रहता है तो उनको एडमिशन मिल जाएगा, और डिप्लोमा में 40 तक में आपको एडमिशन मिल जाएगा गर्ल्स बॉयज़ दोनों के लिए। बात करें यहाँ पर जो है एक्सटर्नल्स की, यहाँ पर एक्सटर्नल्स में कितने 50 प्लस 55 प्लस आपको स्कोर करना होगा, तब आपको जाकर यहाँ पर सिलेक्शन लिस्ट में नाम देखने को मिलेगा, यानी सिलेक्शन आपका हो जाएगा।
50 तक में क्या है तो बता दूं वेटिंग क्लियर हो सकती है, वहाँ 40 तक में वेटिंग क्लियर हो सकती है। बात करते हैं सेल्फ फिनांस की। सेल्फ फिनांस में मार्क्स कम भी है तो यहाँ पर जो है चांसेस ऑफ एडमिशन आपके रहते हैं। सेल्फ फिनांस में कुछ फैसिलिटीज़ आपको नहीं मिलती, बाद में बात करेंगे उसकी, ठीक है। यहाँ पर सेल्फ फिनांस बिल्कुल आप यहाँ पर जो है फिलअप कर सकते हैं और फॉर्म उसका, और उसमें भी चांसेस ऑफ एडमिशन बहुत ज़्यादा रहते हैं इंटरनल एक्सटर्नल स्टूडेंट्स की। और साथ में डिप्लोमा की बात मैंने की, डिप्लोमा में कट ऑफ बहुत ज़्यादा कम होती है, यहाँ पर फोर्टी तक में एक्सटर्नल इंटरनल दोनों का एडमिशन मिल जाता है। तो होप आपको समझ में आ गया होगा, एक आइडिया हो गया होगा, और जो है कुछ भी डाउट हो तो मुझसे पूछ सकते हैं। Thanks for watching, best of luck.